आरियन पाल पूंटर में आपका सौगत है आज किस वीडियो में हम सीखेंगे टॉप सेविन सपोर्ट इन रेजिस्टेंस स carbon secrets ये भी जानेंगे कि कैसे हम support and resistance draw करते हैं, कैसे हम इसको trading में use करते हैं, तो चलिए जान लेते हैं आज के इस वीडियो में support and resistance के 7 secrets को, तो सबसे पहले जो हमारा जो secret आता है, हो है use top-down levels, ठीके, use top-down levels, उसमें करना क्या होता है आपको, ठीके, अगर आप नए हैं, beginner हैं, आपको support and resistance draw नहीं करने आता है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको daily time frame का chart लगा देना है, ये nifty bank का chart है, ठीके, daily time frame का, यहाँ पे one day time frame का यहाँ पे chart लगा हुआ है, आपको भी सबसे पहला काम ये करना है, जैसे मालीजे आपको कल trading करना है, कल कलिया analysis करना है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले daily time frame का आपको chart लगा लेना है, कुछ इस तरह से, अब आपको उपर से लेके नीचे के side में आपको line draw करना, चालू कर देना है, प्राइज को नीचे जाने से रोक रहा है, इसका मतलब हमारे लिए क्या हो गया, सपोर्ट हो गया, ठीक है, प्राइज को नीचे जाने से रोक रहा है, हमारे लिए क्या हो गया, सपोर्ट हो गया, यहाँ पर प्राइज को उपर जाने से रोक रहा है, हमारे लिए क्या हो गया, रिजिस्टेंस हो गया, ठीक है, यह भी हम यहाँ पर देखेंगे, यह वापस यहाँ पर, ठीक है, इस तरह से हम यहाँ पर ड्रॉ कर दिये, यह हमरे लिए क्या हो गया, रिजिस्टेंस हो गया, और यह हमरे लिए क्या हो गया, सपोर्ट हो गया, क्योंकि प्राइज उपर नीचे इन्ही के इसी के बी लाइन ड्रॉ कर दिया ठीक है यहां से प्राइज गिरा हुआ था हमने यहां पर लाइन ड्रॉ कर दिया फिर नीचे आएंगे नीचे के साइड में यहां से प्राइज उपर के साइड में गया हुआ था यहां से प्राइज उपर गया है तो यहां से प्राइज उपर गया है त तो पर फिर आपको ऊपर किसे नीज़े साइड में आते रहना है अब यहाँ पर यहाँ पर प्राइस यही से उपर गया हुआ है और यहाँ पर भी सब्सक्राइब जा था जिसको gap down नहां तोड़ा था तो अब यह हमारे लिए क्या हो जाएगा भी यह support बना हुआ है फिर साम नीचे की साइड में आएंगे तो यह हमारे लिए आप यहाँ पर यह इसको draw कर देंगे आप देखेंगे कि कुछ इस तरह से हमें daily time frame पे ही हमें draw करना है ठीक है closing base पे हमें daily time frame पे ही horizontal line draw करना है ठीक है बाकी अगर आप अलग लग time frame पे draw करेंगे तो आप बहुत सारी line हो जाएगे आपके सामने और हमें साप confused होगे आपको पस कुछ इस तरह से आपको draw कर देना है निचेक सार में यह support, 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 ठीक, अभी price यहाँ पर है, तो यह support, यह resistance, यह resistance, यह resistance, ठीक है, ऊपर सार में यह से बढ़ते जाएंगे, तो resistance, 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 यह से हमारा resistance बनता जाएगा, निचेक सार में यह सब हमारे क्या है, support है, अभी price की closing यहाँ पर हुई है, ठीक है, तो इस तरह से यहां से बार बार यहां पर टच कर रहा है तो हमने यहां पर एक रिस्टेंस लाइन ड्रॉप कर दिया यहां से बार बार यहां पर टच किया तो जो मेजर है उन पर हमें लाइन ड्रॉप करना है ना कि बार बार आप यहां पर ड्रॉप कर दो यहां पर भी दिख रहा है अगर इस तरह से करोगे आप जैसे मलजी अगर हमने यहां पर इस तरह से लाइन को ड्रॉप करते हैं यहां तो इस एक बेतर बहुत सा करना है कि बहुत कीज़ी होगी अब हमें आना है 15 मिन के टाइम फ्रेम पे जैसे हमें 15 टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे तो कुछ इस तरह से हमें support and resistance हमारा हमने जो draw किया है हमें वहाँ पर show होने लगेगा support and resistance ठीके जैसे आप देख रहे हैं आपर यहाँ से price गिरा हुआ है तुमारे लिए resistance हो गया है अब बार बार यहाँ प दो आपको क्या करना है जब आप इंट्रे टेडिंग करते हैं तो आप फंद्रंट के टाइम फ्रेम पे आते हैं ठीके अब यहाँ पर क्या करने लगते हैं आप कुछ इस तरह से बार बार यहाँ आपर यहाँ से किरा जिस देंगे ठीके यहां से resistance हमारे लिए हो गया यहां आप support बन रहा है यहाँ लाइन खिश दिए ठीक है यहाँ support बन रहा है क्योंकि यहाँ surprise उपर गया है यहाँ support खिश दिए तो इतना सारा जब आप line खिश दोगे तो आप हमेशा confused रहोगे आपको सिर्फ daily time frame पे ही और gentle line रहा करना है ठीक है बाकी यह जो आपको support बन रहा करना है कुछ इस तरह से ठीक है हमें इनको trend line के जरीए draw करना है कुछ इस तरह से ठीक है यह जो हमें जो 15 मिन के time frame पे जो हमें दिखते हैं वो हमारे trending support and resistance होते हैं हमें उन्हें किस पर draw करना है trend line पर draw करना है कि यहाँ पर resistance है यह resistance है यह resistance है तो इस तरह से हम एक resistance line ड्रॉ कर देंगे जब इसका breakout होगा रिजटेस्ट होगा फिता मार्केट ऊपर के साइट में जाएगा तो पंद्र आपको सिफ daily time frame पे ही आपको horizontal support and resistance draw कर लेना है जो major है जहां से major हमारे देखा था कि यहां से गिरा हुआ था जहां से बढ़ा हुआ था बस हमें उन पर ही ध्यान देना है जैसे हम यहां पर यहां से गया हुआ था हमने एक line draw कर दिया यहां से उपर गया था हमने line draw कर दिया यहां से उपर गया था हमने line draw कर दिया दो वर टच करके तो जो major है सिर्फ हमें daily time frame पे आना है वहां आप हमें draw कर दना है तो उनको ही हम support and resistance मानेंगे उनको ही हम एक अच्छा level मानेंगे ठी करना है नहीं तो बहुत सतारी लाइन हो जाएंगी आप हमेंसा उसमें कन्फीज रहोगे आपको ऐसा नहीं करना है ठीक है तो यह दो हमें हमारे सिक्रेट होगे अब जो हमारा जो सिक्रेट्स है अगला उसमें अपडेट योर लेवल्स आपको हमेशा अपने लेवल को अपड ले रहा था एक line है बन रहा था gap down ने उसको तोड़ा तो हमने projection में क्या सिखा था कि जब किसी support का breakdown होता है हमारे लिए क्या बन जाता है resistance बन जाता है ठीक है resistance बन जाता है तो अब ही हमारे लिए क्या बन गया resistance बन गया तो यहां पर देखिए तो अब यहां पर हम देखेंगे कि मा लिए इसके पहले हमारा जो resistance है तो हमने इस label पर हमने यहां पर draw करके रखा था ठीक है कि यहां से price अगर गीरा हुआ है खुब जाता हमारे लिए resistance लेबल यह हो जाएगा अपने draw करके रखा था अब आप देखेंगे कि इस resistance को यहां पर इसने क्या किया है थोड़ा सा हमारे लिए क्या बन जाएगा resistance बन जाएगा अब इसके ही breakout पर हमें यहां पर int लेना है जब किसी resistance का अगर breakout होता है तो हमारे लिए क्या बन जाता है इसको जब तक breakout नहीं करेगा तब तक हमें ऊपर के साइड में नहीं जाना है तो इस तरह से हमें अपनी लेवल को क्या करना है अपडेट करते रहना है ठीक है इस तरह से हमें अपनी लेवल को क्या करना है अपडेट करते रहना है हमारा तीसरा लेवल की हमारा सीकेट है चाथा क्या है हमारा सीकेट use zones, ठीक है, हमें zone, zone बनाना है, ठीक है, कैसे बनाना है zone, हमें अगर support resistance अगर हमें draw करने आ रहा है, तो हमें zone बनाना है, पहले अगर zone बनाना सीख जाएंगे, तो हमारे लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है, जैसे माली जीए कि बार बार देखे, यहाँ पर support लिया, यहाँ पर support लिया, यहाँ पर support ले रहा था, तो अब हमें एक support line draw करना था, ठीक है, तो माली जीए से हमें यहाँ पर support line draw कर रहे है, ठीक है, तो यहाँ पर आप जाएंगे हम इसको लेंगे और आप क्या करेंगे कि सब को मिलाते हुए ठीक है तीनों को मिलाते हुए हम इस तरह से इस तरह से हमें एक जोन बना देंगे ठीक है कुछ इस तरह से हमें आप जोन बना देंगे तो सब को एक एज़ेस्ट करते हुए नीचे के साइड में हम थोड़ा सा इसको भी एज़ेस्ट कर देंगे ठीके इसको उपर के साइड में इस तरह से एज़ेस्ट कर देंगे और नीचे के साइड में इसको हमें एज़ेस्ट कर देंगे इसको इस तरह से, ओके तो अब इसको भी हमें नीचे के साइड में इस तरह से एज़ेस्ट कर देना है थोड़ा सा और एज़ेस्ट करना है हमें वीक से वीक मिला देना है ओके चल गी देखें अब हमारे हमारा यहाप क्या हो गया adjust हो गया इस तरह से हमारा पूरा एक zone बन गया तो हमें क्या करना है कि अगर लाइन आप ड्राव कर रहे हैं आपको बहुत कंफिजों नहीं था आप एक zone बना दीजिए जिसे यहां पर support लिया अब यह पूरा यहां पर support लिया इसको भी अब support हुआ तो उसको break किया तो यह हमारे लिए resistance हो गया यह पूरा हमारा एरिया resistance है ठीक है तो इस तरह से हमारा पूरा एक zone बन गया जो हम पहले लाइन ड्रौ किये थे अब हमें क्या करना है एक zone बना देना है ठीक है अगर यहां पर support ले रहा था फिर इधरी आज पास यहीं पर गया पर यहीं पर सपोर्ट ले रहा था तो यह यह पूरा एक zone है ठीक है यह पूरा हमारे लिए क्या है zone है ठीक है तो इस zone में हम फस्च कते हैं यह zone हमारे लिए पहले क्या था support का zone ठा अब यह breakdown हुआ हुआ हमारे लिए resistance सपोर्ट का जोन है अब प्राइज इसको यहां पर आएगा यहां पर एक पैटन बनाएगा घुमेगा यहां से उपर के साइड में जाने लगेगा सपोर्ट लेगे तो इस तरह जोन बना देंगे तो आपको एक क्लियर हो जाएगा क्या डिरेक्शन होने वाला है ठीक है जब कीसरे। इसके नीचे डे curry time frame कीके यहां आपको नहीं होगा तब तक हमान से बिरिस नहीं होगे अगर यहीं पर सपोर्ट लेगा आपको यहां पर सपोर्ट लेगा सपोर लेता है इन उपर साई बना देग हमकी क्या है की अगर हमते सपोर्ट instance draw करना है अगर बेटर तरीके से तो हमें क्या करना है line graph यूज़ करना है जैसे यह हम candle यूज़ कर रहे है तो हमें क्या करना है line वाला graph यूज़ करना है जैसे मलीज़े कि अभी ये candle में है तो हमें line वाला हमें use करना है हमें उसमें करना क्या होगा आपको यहां पे जाना है, दिखिए candle दीख रहा होगा, candle जाना है, आपको यहां पे click करना है आपको दीख रहा होगा है, पर line, तो line मनें पर आप click कर देंगे, तो आप candle के जग की है इस तरह से line लग जायेगा थे जो लाइन चार्ट लग जाएगा हमारा तो पहले केंडल चार्ट था अब हमारा लाइन चार्ट हो जाएगा तो लाइन चार्ट हो गया तो अब हमें इसमें सपोर्ट है रिस्टेंस द्रा करना है तो अब आपको क्या स्टार्ट करना है उपर से स्टार्ट करना है यहाँ यहा यहां से एक support zone हमें आपे draw कर देंगे ठीक है फिर से line लेंगे हमने यहां पर तो यह पूरा थेये यहां पर देखे आप देख रहे हैं कि यहां से गिरा था फिर यहां यह जो बोड़ा line लेंगे यहां पर तो आप यह पर एक जब candle लगा आप देखेंगे जैसे हमने पहले रोख चिया था., सेमे उसी करने से मनेले लगवा कि आत-पास चाहली है ध्ला हो जायगा श्ब्t कारेंगे? वीक से वीक हमें ध्ला कर देना है हमें से वीक ना, वीक से वीग हम इसरो से एजड्येस कर देंगे यहा हाँ तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आपको यह सिक्रेट अबना सकते हैं कि लाइन वाला आप वहाँ पर चार्ट लगाई है, वहाँ पर ड्रॉख कर दिजिए, फिर आप केंडल पर आके आप विक से भी आप वहाँ पर एजिश्ट कर दिजिए तो आपको वहाँ पर support resistance आपको draw हो जाएगा यह याद रखना कि आपको सिर्फ daily time frame पर ही original line draw करना है बाकि जो आपको 15 वन के time frame पर चोड़े time frame पर दिखते हैं वो trending support resistance होते हैं आपको trend line से ही draw करना है अगर उसमें आप original line draw कर देंगे पंदरण के time frame पर तो आप हमेसे वहाँ पर confused रहेंगे ठीके बहुत सारी line हो जाएंगी जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि यहाँ पर बिमारा support resistance है यहाँ पर support है यहाँ पर support है यतना सरा आप line किस देंगे कितने line के breakout पर print लेंगे कितने line के breakdown पर print लेंगे तो ऐसा नहीं होता है आपको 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 daily time frame पर draw करना है ठीक है daily time frame पर draw करने के बाद आपको जो यह सब दिखता है यह trending support and resistance होते हैं वहाँ पर आपको इस तरह से आपको draw कर देना है trend line draw कर देना है तो यह आपके यहाँ पर resistance यह resistance यह resistance यह resistance जब इसका breakout होगा breakout पर रेटेस्ट होगा यहीं पर आपको entry लेना है market उपर क्साइक में जाएगा इस तरह समय आपके काम करना है अब अगला जो हमारा secret है support and resistance का वो क्या है कि इसको सब deal कर देते हैं यह बहुत ही important है हमारा जो छटमा हमारा जो है वो है support and resistance from pitchforks ठीक है यह एक tool है ठीक है pitchforks एक tool है इस tool का मदद से हम support and resistance को पहचान सकते हैं और हम वहाँ पर उसको line draw कर सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं pitchforks क्या है ठीक है यह बहुत ही important है इसको आप ध्यान से देखना तो उसमें आपको क्या करना है यहाँ पर आना है आपको ठीक है यह जो चार्ट हम देखते हैं यह trading view पर देखते हैं trading view पर यह सब जो side में यह सब सारे tools हैं तो यह tools का यूज करके हम trend line support and resistance draw करते हैं तो यहीं पर आपको एक tool मिलेगा pitchforks तो आपको क्या करना है second वाले पर यहाँ पर आना है यहाँ पर आपको click करना है click करेंगे तो आपको यहीं पर एक tool दिख जाएगा pitchfork ठीक है इसको आपको लेना है pitchforks को लेना है अब आपको क्या करना है पहले इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ पहले आपको क्या करना है जैसे यहां से start हुआ है यहां पर आपको आना है और यह इस तरह से आपको कुछ यहां पर इस तरह से draw कर देना है तो यह होता क्या है इसको पहले आप समझ लिजिए यह उपर की line है ये middle line है ये lower line है अगर माल लिजे कि ये lower line हमारे लिए support की तरह काम करेगा और उपर के जो line है हमारे लिए resistance की तरह काम करेगा अगर ये जो है ये dynamic रहेगा मतलब कि अगर इसके नीचे है तो ये resistance की तरह काम करेगा अगर price इसके ऊपर है तो यह हमारे लिए support की तरह काम करेगा फिर इसे आपको समझा देते हैं pitch box जो tool है हमारा ठीके आपको यहाँ प्याना है यहाँ पर click करना है pitch box मिलेगा आपको इस तरह से लगा देना है जैसे ही लगाएंगे आपको क्या करेंगे यह नीच वाली line हमारे लिए क्या काम करेगा support के तरह काम करेगा उपर वाली line हमारे लिए क्या काम करेगा resistance के तरह काम करेगा और यह बीच वाला line क्या रहेगा change होता रहेगा, dynamic रहेगा मतलब कि अगर इसके उपर price है तो यह हमारे लिए support बन जाएगा अगर इसके मीचे प्राइजे समारे लिए क्या बन जाएगा अब इसको लगाना कैसे है इसके उपर मैं एक डिटियल में वीडियो बना दूँगा ये पूरा का पूरा के उपर मैं कोर्स बना दूँगा इसकी ट्रेडिंग स्टेड़जी ठीके अभी फिलाल आप ये समझ लिए कि सपोर्ट है रेश्टेंस बस हमें ड्रॉ करना है पिश पोक्स के मदद से ठीके इसको हमें ट्रेडिंग में यूज करना है तो अब आपको लगाना कैसे है जैसे माले इसको हम डिलिट कर देते हैं तो आपको यहां पर पिश पोक्स में आना है यहां पर आ गए हम जैसे इसको लिए यह पिश पोक्स लिए अब आपको क्या करना है कि जैसे सबसे लास्ट में जहां था जहां से स्टार्ट को आ था यहां से आपको लेना है और जहां तक यह गया हुआ है यहां पर गया हुआ है तो इसको уlajar हभी आभी जहां पर है यह वहां पर हमने इसको इसको हमें ले लेना है एक minute यह wrong हो गया फिर से हमें इसको deilt करना है ऐसे आना है तो simple इसको use करने के लिए अगर आपको ज़्यादा confusion नहीं जैसे जो प्राइस का moment है एक एक इस तरह से लेना है हमें मतलब कि पहला लेना है दूसरा लेना है और तीसरा लेना है ठीक है इस तरह से हमें ड्रॉक करना है तो आप इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ाएगा एक indicator लगा लो जिसका ही जिक जक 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 हाई- draw लो तो इसको उपर क्लिक कर देंगे जिक जक हाई- dito MAY अब आपको इसका movement पता चल जाएगा कि यहाँ पर one हो गया, यहाँ पर two हो गया, यह three हो गया, यह four हो गया, इस तरह से हमें ले लेना है, तो अब हमें क्या करना है, कि जो pitch box हम लेंगे, ठीक है, pitch box लेंगे, पहले number पर करना है, दूसे number पर test करना है, फिर तीसे number पर आके मिल देना है, अब हमें क्या करना, यह indicator को delete कर देना है, तो यह हमारा इस तरह से हमारा लग जाएगा, अगर आपको ज्यादा confusion हो रहा है, तो इस तरह से हमारा लग जाएगा, तो जैसे हमने बताया कि नीचे support, यह हमारा resistance, बीच वाला हमारा dynamic रहेगा, अब आपको delete time frame पर ही कर दिया, तो price उपर गया, और यह उपर लाइन हमारे लिए क्या है, रेजिस्टेंस है, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, यहाँ से नीचे एक साइड में आया, इसको gap down ने तोड़ा, तो अब यह जैसे देखिए, यह अब हमारे लिए support था, तो हमारा resistance बनके यहाँ resistance लिया, इधर आज पार resistance लिया, अब इसके नीचे कि साइड में जा रहा है, अब यह जो लाइन चे वाला लाइन है, यही पर यह support ले रहा है, अब माल लीजिए कि अगर इसके अगले दिन, अगर माले जिए जो हमारा जो trend line आ रही है, जो हमने बताया था ना, कि trending support रेजिस्टेंस है, यह trending resistance है हमारा, अगर इसके ऊपर ओपनिंग होती है, तो यह price उपर की साइड में जाएगा, और यह जो line है, यह जो बीच वाले line हमारे लिए क्या काम करेगा, resistance की तरह काम करेगा, तो कुछ इस तरह से price इसके बीच में ही अगर चलता रहे है, मतलब कि इस तरह से जारा अगला हमारा लिए resistance रहेगा, तो यह भी आप इसको use में ला सकते हैं, support and resistance के तौर पे, इसके उपर मैं detail में वीडियो बना दूँगा, अब जो अगला हमारा जो secret है, हो है, support and resistance from indicators, indicators के माधिम से भी हम support and resistance को देख सकते हैं, जैसे पहला हमारा indicator है, moving average, तो हमने यहाँ पर indicator प्रिया प्याना है, moving average आप है, इसको आपको लगा देना है, ठीक है, moving average लगा दिया हमने, themorg into debrief है के लिए 20 moving average याफ़ि propaganda फिर 50 moving average याफिर 40 moving 2020 moving ओरे, हमें stuck 50 moving déc लगा देते हैं, अब आपको देखेगा, कि यह जो है dynamic support के resistance तब्सक्रा करता है, pushing oration क्या होता है यह dynamic support रेस्ट तरह काम करता है जैसे अगर price अगर इस line के ऊपर रहे है तो यह थी हमआले लिए The Smart focus ग manner गएगा अगर price इस l Island के नीचे इत्मारे लिए resistance के तरह काम करेगा जैसे मालीजिए कि यहां पर देख सकते हैं कि price अगर इसके ऊपर रहे है कि support resistance हमारा कहां पर बन रहा है ठीक है support resistance हमारा कहां पर बन रहा है जैसे मलीजी अगर हम horizontal line draw किये थे हाँ पर तो horizontal हम कुछ इसके आज़ पर draw किये थे draw किये थे हमारे लिए horizontal line था resistance हमें इसके breakout पेंटी लेना था और आप देखेंगे कि जो ये जो हमारा line है इंडिकेटर वाला moving range का इसका भी breakout हुआ है तो यहां पर हमारा double confirmation मिल गया कि यह हमने जो line draw किया था यह बिलकुली सही था और moving range का भी breakout हो गया है यह भी हमारा dynamic support resistance है पहले हमारा resistance था अभी breakout हो गया है तो यहां दोनों जो जो प्रेकाउट चुका है तो हम आप उपर के साइड में जाने वाले है तो इस तरह से हम indicator के सहारा से भी हम support resistance को draw कर सकते है एक और indicator आता है bollinger band जैसे यहां पर जाएंगे आप देखेंगे यहां पर bollinger band है यह bollinger band को आप लेंगे यहां पर इसको click कर देंगे कुछ इस तरह से हमारा bollinger band लग जाएगा indicator में तो bollinger band भी हमारा support रिष्टेंस यहां पर बता देता है जैसे माले जिए कि उपर वाला line मारे लिए resistance तरह काम करता है अभी यहां पर रिष्टेंस का तरह काम किया हुआ है तो यहां पर रिष्टेंस लिए आप नीचे की साइड में आ रहा है अब यह line पर support लेगा फिर उपर की साइड में जाएगा और इस line के पास इस तरह से आता है तो यह भी याद रही है कि अम बुलेंजर बैंड को भी support रेश्टेंस तरह ले सकते हैं यह वाला line मारे लिए support रहेगा उपरवा line लिए resistance रहेगा यह वाला line हमारे लिए dynamic support रेश्टेंस रहेगा जैसे बुलेंटर बैंड में आप देख रहे हैं कि जब Prize जिसके नीचे है, लायन की नीचे है, बीच वाल की नीचे है, इतो हमारे लिये abandon काम करेगा. यहां पर breakout हो गया. अब हमारे लिये क्या बन गया? यहां पर support, बन गया. इहां पाया, क्या इसके इसके मैच कर रहा है जैसे माली जी अगर हमारा यहां पर है अगर हमारा हमने यहां पर किया था तो में बता रहा था ब्रेकाउट हुआ है लाइन में ब्रेकाउट हुआ है तो हम बुलॉंजर बेंट से करेंगे कि यह जो डाइनेमिक सपोर्ट रेस्टेंस है नीच से स्टार्ट करना है आपको ऐसे सी नीचे साइम लाइन ड्रॉ करते जाना है और डिले टाइम प्रेम पे आपको ड्रॉ करना है हमें सिर्फ मेजर को देखना है जो मेजर ठीक है जो मेजर है जहां से गीरा हुआ है वहाँ पर लाइन ड्रॉ करना है रेस्टेंस जहां से उपर या cross करके फिर अंदर घुज गया तो अब क्या करेंगे हम इस line को adjust करके ऊपर कर देंगे अपर resistance हमारा क्या हो गया ऊपर हो गया समस्र हमारा अगर support यहां पर था अगर मालीजिए कई बार अगर support को break करके ऊपर फिर अंदर आ गया है पर dandy बना दिया विक बना दिया तो अब हम क्या करेंगे जो हमारा support है उसको adjust करके नीचे की साइड मिल करतेंगे अपने label को हमें क्या करना है adjust करना है, हमें zones मनाने है zone को use करना है, जैसे माले जिये कि हमें week से week मिला के line किसना है अगर नहीं मिल रहा है, तो हम क्या करेंगे, zone मना देंगे जैसे हमने यहाँ पे यह zone मना दिया था ठीक है, कुछ इस तर जैसे हमने यहाँ पे zone मना दिया था यह लाइन बार बार टच नहीं हो रहा था यह पूरा आमने जोन बना दिया था इस तरह आपको जोन बनाने की ट्राई करना है ठीक है जैसे माली जी एक जोन हमारा यहाँ पर था यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक जैसे जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर गिय पूरा हमारा क्या हो गया? रेस्टेंस पूरा जोन हो गया, यहां से गीरा, यहां से गीरा, यहां से गीरा, यहां से गीरा, यह पूरा हमारा जोन हो गया, इस तरह साब यहां पर जोन बना सकते हैं, तो जोन बराएंगे तो सप्लाई जोन हो जाएगा, डिमांड जोन हो जाए कमेंट से हमें मोटिवसम मिलता है सेर केजिए उन दोस्तों में जिनको इसकी जरूरत है अगर आप नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सकाइब करके बेल आइकन को दबा दे ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो मिलते एकले वीडियो में धन्यवाद